दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा Whatsapp Link Kaise Banate हैं। अगर आप भी अपने Whatsapp नंबर का एक Link क्रिएट करना चाहते हैं तो ऐसा आप कर सकते हैं। जो Link आप क्रिएट करेंगे उसके अंदर आपका फ़ोन नंबर भी दिखाई नहीं देगा और आपका जो Link है वो भी शॉर्ट हो जाएगा। कोई उस पर क्लिक करेगा तो सीधा आपकी चैट ओपन हो जाएगी, यानी कि Link को आप कहीं पर भी शेयर कर सकते हैं, कोई भी अकाउंट में ऐड कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, Whatsapp को ओपन करना है, यहाँ पर प्लस के बटन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा मैसेज your self. अगर यहाँ पर आपने अपना नंबर अपने मोबाइल में किसी नाम से सेव कर रखा है तो वो नाम दिखाई देगा। अगर आपने यहाँ पर नंबर सेव नहीं किया है तो यहाँ पर आपका नंबर दिखाई देगा। इसे आपको ओपन करना है। ये आप ही की चैट है, यहाँ पर आप कोई भी मैसेज करेंगे तो वो किसी को नहीं जाएगा। अब यहाँ पर हमें Link बनाना है तो कैसे बनाएंगे, यहाँ पर आपको टाइप करना है H T T P S. यहाँ पर जो भी मैं टाइप कर रहा हूँ आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा। यहाँ पर आपको डबल डॉट लगाना है, इसके बाद डबल स्लैश लगाना है, इसके बाद आपको टाइप करना है W A dot M E, ये आपको टाइप करना है। इसके बाद फिर से आपको यहाँ पर स्लैश लगाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना कंट्री कोड लगाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना Whatsapp नंबर डायल करना है। नंबर भी यहाँ पर मैंने डायल कर दिया है। एक बार Link को आप ध्यान से देख लीजिए, मैं आपको थोड़ा सा जूम करके भी दिखा देता हूँ, देख लीजिए इस तरह से। इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, इसे सेंड कर देना है। ये मैंने सेंड कर दिया, ठीक है, हमारा Link क्रिएट हो गया है। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे काफ़ी लंबा है और इसके अंदर फ़ोन नंबर भी दिखाई दे रहा है। तो इसे आपको शॉर्ट करना है अगर, तो आपको क्या करना है, इसे कॉपी करना है इस तरह से। ये कॉपी हो गया। इसके बाद बैक आना है। अब आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है और गूगल में आपको यहाँ पर सर्च करना है बिटली, ठीक है। जैसे आप सर्च करेंगे पहले नंबर पर जो वेबसाइट है आपको इसे ओपन कर लेना है और इसके अंदर आपको अपने जीमेल अकाउंट से लॉगिन भी कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर में थ्री लाइन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट न्यू, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा Link, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको क्या करना है, अपना Link जो है वो पेस्ट कर देना है कुछ इस तरह से, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप Link का टाइटल भी लिख सकते हैं यहाँ पर, जैसे कि मैं लिख देता हूँ Whatsapp नंबर, ताकि आप बिटली अकाउंट में आकर ट्रैक कर सके किस किस ने Link पर क्लिक किया है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, सबसे नीचे आना है। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा क्रिएट, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद कुछ ही सेकंड में आपके Whatsapp नंबर का Link क्रिएट हो जाएगा, Link बन जाएगा। आप देखेंगे ये रहा, इसे आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी Link पर क्लिक करके मैंने कॉपी कर लिया। अब बैक आते हैं यहाँ से, Whatsapp को मैंने ओपन किया। अब यहाँ पर मैं इसे सेंड कर देता हूं तो आप देखेंगे कितना शॉर्ट हो गया है Link और इसके अंदर फ़ोन नंबर भी दिखाई नहीं दे रहा है। ऊपर वाले में आप देखेंगे तो फ़ोन नंबर दिखाई दे रहा है जिसे मैंने ब्लर किया हुआ है, और नीचे वाले में आप देखेंगे शॉर्ट हो गया है और नंबर भी दिखाई नहीं दे रहा है। अब इस Link को आप कहीं पर भी शेयर कर सकते हैं, कहीं पर भी ऐड कर सकते हैं। कोई भी बंदा इस पर क्लिक करेगा सीधा आपकी जो चैट है वो ओपन हो जाएगी कुछ इस तरह से। अगर दोस्तों आप एक Whatsapp के अंदर दो अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो ऐसा आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको ये वीडियो देख लेना है। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो कमेंट में नाइस वीडियो जरूर लिख देना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।